हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आप सभी का आपके चैनल Akhilesh Study Centre में। तो आज इस वीडियो में आप लोग को क्लास टेंथ के मैथ के प्रश्नावली 14.3 का प्रश्न क्रमांक तीन जो हम आप लोग को इस वीडियो में बताने वाले हैं। कहने का मतलब ये है कि इस वीडियो में आप लोग को माध्यक ज्ञात करना मैं सिखाऊंगा। अगर आप लोग माध्यक ज्ञात करना सीख जाते हैं तो आप बोर्ड एग्जाम में काफ़ी अच्छा नंबर ला पाएंगे, क्योंकि आपके बोर्ड एग्जाम में माध्यक, माध्य और बहुलक ये तीनों चीज़ काफ़ी इम्पोर्टेंट होते हैं आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। इसलिए आप इसको स्किप नहीं कर सकते हैं। आप इसको शुरू से अंत तक देखिए, आपको बारीकी से मैं समझाऊंगा, आपको वीडियो देखकर पूरा कंप्लीट प्रोसेस समझ में आ जाएगा। तो ये जो प्रश्न हमने लिया है 14.3 का प्रश्न क्रमांक तीन है, ठीक है। अगर आप लोग 14.3 के सभी प्रश्न को सोल्व करवाना चाहते हैं तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताना कि कौन से प्रश्न आपको चाहिए या फिर पूरे प्रश्न चाहिए तो आप हमें कमेंट में बता देना, ठीक है। तो चलिए मैं आप लोग को यहाँ आपको प्रश्न क्रमांक तीन सोल्व करके बताता हूँ। इसमें बुक में हमारे पास कुछ बड़ा सा ही प्रश्न दिया गया है, तो ये हमने नहीं लिखा है। आपको हम यहाँ बुक दिखा देते हैं और ये हम आपको पढ़ के भी थोड़ा सा समझा देते हैं, ठीक है। ये हमारा प्रश्न क्रमांक चार है और इसमें जो है हमें माध्यक ज्ञात करना है, जो कि कम प्रकार के इस तरीके से हमें प्रश्न दिया गया है। बीस से कम, पच्चीस से कम, तीस से कम, पैंतीस से कम, चालीस से कम, पैंतालीस से कम, पचास से कम, पचपन से कम, साठ से कम, इस तरीके से हमको ये दिया गया है और इनको हमें सोल्व करना है। तो कम वाला क्वेश्चन को किस तरीके से सोल्व करते हैं, ये पूरा प्रोसेस हम आपको इस वीडियो में बताने वाले हैं। तो इसको हमने यहाँ पर लिख रखा है सोल्व करने के लिए, ये आप देख सकते हैं, ठीक है। ये हमने इसको सही तरीके से लिख लिया है। अब इसको हम सोल्व करेंगे। जिससे कम बोलेगा उसको तो आपको लिख लेना है। पहले बीस से कम बोल रहा था तो पहले बीस से कम को हम लिख लिए हैं। उसके बाद फिर हम यहाँ से शुरू करेंगे, लिखेंगे बीस से पच्चीस, फिर पच्चीस से तीस, तीस से पैंतीस, पैंतीस से चालीस, चालीस से पैंतालीस, पैंतालीस से पचास, पचास से पचपन, पचपन से साठ, साठ से पैंसठ। साठ से कम बोल रहा है तो मतलब साठ से कम, ठीक। तो इस तरीके से हम चले जाएंगे। तो ये आपको कर लेना है, लास्ट साठ से कम तक ही है, ये आप देख सकते हैं यहाँ पर साठ से कम लास्ट यही है, तो हमने यहीं तक लिया है। अब इसको हम सोल्व करते हैं। तो देखिए मैं आपको बता देना चाहूँगा कि देखिए यहाँ पे वर्ग अंतराल नहीं है, वर्ग अंतराल हम यहाँ पर अभी बना रहे हैं, ठीक ना। वर्ग अंतराल ना हो तो उसके साथ में जो भी आएगी वो आपका सी एफ होगा। तो देखिए यहाँ पे वर्ग अंतराल नहीं है ना, तो यहाँ पे देखिए इसके साथ में सी एफ है, और सी एफ को पहचानने का एक तरीका और भी है, ठीक। देखिए यहाँ पे दो है, फिर दो से बड़ा कौन आ गया छः, छः से बड़ा कौन हो गया चौबीस, चौबीस से बड़ा कौन आ गया पैंतालीस, पैंतालीस से बड़ा कौन आ गया अठहत्तर। इस तरीके से देख सकते हैं क्रम वाइज ये बढ़ते चले जा रहा है। इससे हम ये पता कर सकते हैं कि ये सी एफ का मान दिया गया है, ठीक। और ऐसे भी आप पता कर सकते हैं कि वर्ग अंतराल के साथ अगर हो तो वो एफ का मान होता है, वर्ग अंतराल ना हो तो वह सी एफ का मान होता है, ऐसे भी आप पता कर सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे वर्ग अंतराल नहीं था इसलिए हम यहाँ डायरेक्ट सी एफ लिख दिए हैं। अब हम एफ निकालते हैं। देखिए सी एफ दिया हो, एफ कैसे निकालते हैं, सी एफ से एफ कैसे निकालते हैं, देख लीजिए। यहाँ दो है ना, तो दो आपको लिखना है। फिर यहाँ छः है, छः में पहले वाले दो को घटा दीजिए, कितना आएगा चार। फिर चौबीस है तो चौबीस को लिखिए, चौबीस माइनस छः कितना होगा आपका अठारह। फिर यहाँ पैंतालीस में से चौबीस घटा दीजिए, पैंतालीस माइनस चौबीस, यहाँ कितना आएगा पाँच में से चार जाएगा तो एक, चार में से दो जाएगा तो दो, इक्कीस आ गया। फिर अठहत्तर में पैंतालीस घटा दीजिए, अठहत्तर में से पैंतालीस घटा देंगे, यहाँ पे तीन आएगा, यहाँ भी तीन आएगा। फिर नवासी में से अठहत्तर घटा दीजिए, नवासी माइनस अठहत्तर, अब घटा लीजिए, नौ में से आठ जाएगा तो एक और आठ में सात जाएगा तो एक। फिर बिरानवे में से नवासी को घटा लीजिए, बिरानवे माइनस नवासी कितना आएगा, बारह में से नौ जाएगा तो तीन, बस। उसके बाद अंठानवे में से बिरानवे घटा लीजिए, अंठानवे माइनस बिरानवे कितना बचेगा, यहाँ छः बचेगा। फिर एक सौ में से, फिर सौ में से अंठानवे को घटाना है तो ये आपका हो जाएगा दो, ठीक। तो देखिए यहाँ पे लास्ट कितना है, सौ है ना, तो इसको अगर आप काउंटिंग कीजिएगा, इसको अगर आप जोड़ दीजिएगा तो ये सिग्मा एफ या एन का मान, सिग्मा एफ या एन का मान आपका कितना हो जाएगा, टोटल एक सौ हो जाएगा। और मैं आप लोग को बता देना चाहूँगा कि माध्यक का जो फॉर्मूला होता है वो होता है, यहाँ पर हम लिख लेते हैं माध्यक का फॉर्मूला होता है L plus N by two minus C F into में एफ इन बटे में एफ इंटू में एच। ये होता है आपका माध्यक का फॉर्मूला। इसमें क्या क्या चीज़ों का मान चाहिए आपको? एल का मान चाहिए, एन का, एन बाई टू का मान चाहिए, सी एफ का मान चाहिए, एच का मान चाहिए और एफ का मान चाहिए। ये चीज़ अगर निकालना सीख जाते हैं क्वेश्चन के अंदर तो आप क्वेश्चन को बहुत ही आसान तरीके से सोल्व कर पाएंगे। तो देखिए, सबसे पहले हम एन बाई टू निकालते हैं। माध्यक में सबसे पहले एन बाई टू निकाला जाता है, ठीक है। तो हम एन बाई टू निकालते हैं। एन का मान कितना है? सौ है, सौ बटे में टू अर्थात कितना आ गया? पचास। अब आपको देखना है पचास जो है किसके किसके बीच आता है। तो यहाँ हम देख सकते हैं पचास पैंतालीस और अठहत्तर के बीच आता है ना, पैंतालीस और अठहत्तर के बीच आता है पचास, लेकिन इन पैंतालीस और अठहत्तर के बीच में सबसे बड़ा कौन है? अठहत्तर है, इसीलिए हम अठहत्तर में चल जाएंगे इस तरीके से, ठीक, इस तरीके से हम चल जाएंगे। तो सी एफ जो है ये आपका ऊपर वाला हो जाएगा, जस्ट ऊपर वाला सी एफ का मान होता है, और ये वाला आपका एफ का मान हो जाएगा, ठीक। और एल का मान आपका पैंतीस हो जाएगा, ये एल का मान पैंतीस, ठीक। और एच का मान इन दोनों के बीच में कितना का अंतर है वो एच का मान कहलाता है, ठीक, ये आपको ध्यान रखना है। तो चलिए हम लिख लेते हैं, एल बराबर कितना है, सबसे बड़ा एल वन कितना है पैंतीस, ये एल टू है तो एल वन का मान लेना पैंतीस। फिर एन बाई टू का मान कितना मिला हमको पचास। उसके बाद सी एफ का मान कितना मिला ये आप देख सकते हैं पैंतालीस है, जस्ट ऊपर वाला ले लेंगे। उसके बाद एफ का मान कितना है ये आप देख सकते हैं, एफ का मान तैंतीस है। अच्छा, एच का मान कितना होगा, तो इन इनके और इनके बीच में अंतर देख लीजिए कितना का, पाँच का अंतर है ना, कहीं पर भी आप देख सकते हैं अंतर बराबर ही मिलेगा आपको। तो एच का मान पाँच हो जाएगा। तो इस तरीके से हम एच का मान निकाल लिए। निकालने के बाद अब इसका फार्मूला में जो है हम मान को रख देते हैं और इसका आंसर निकल जाएगा, देख लीजिएगा। तो पहले एल का मान चाहिए, तो एल का मान कितना है पैंतीस है, तो हम यहाँ पैंतीस लिख लेते हैं, प्लस एन बाई टू का मान चाहिए, एन बाई टू का मान हमारे पास कितना है पचास है, तो यहाँ पचास लिख लेते हैं, माइनस सी एफ का मान चाहिए, सी एफ का मान कितना है पैंतालीस बटे में एफ का मान चाहिए, एफ का मान कितना है तैंतीस इंटू में एच का मान चाहिए, एच का मान कितना है ये देख सकते हैं पाँच। तो अब इसको हम आगे सोल्व कर लेंगे।
पैंतीस प्लस देखिए पचास में से पैंतालीस घटा देंगे तो पाँच बचेगा, पाँच का गुना पाँच में कर देंगे तो पच्चीस पच्चीस बटे में तैंतीस, ठीक है। अब इसको हम आगे सोल्व करते हैं, नीचे कुछ नहीं है तो एक भिन्नक जोड़ आप लोग छोटी क्लास में पढ़े होंगे, तो एक और तैंतीस का लघुत्तम लेंगे तैंतीस, इसको इससे भाग देंगे, भागफल कितना हुआ तैंतीस, तैंतीस का गुना पैंतीस में करते हैं तो ग्यारह सौ पचपन आता है, प्लस में तैंतीस को तैंतीस से भाग देंगे, भागफल एक, एक का गुना पच्चीस में पच्चीस। जब हम इन दोनों को जोड़ देते हैं तो जोड़ने के बाद क्या आएगा मालूम है, ग्यारह सौ अस्सी आएगा। आप जोड़ के देख सकते हैं, पाँच पाँच दस के जीरो, पाँच दो सात एक आठ और ग्यारह कम ग्यारह बटे में तैंतीस। जब हम इस, इसको भाग देते हैं तो भाग आता है पैंतीस पॉइंट सात पाँच, अर्थात आपके बुक में होंगे पैंतीस पॉइंट सात छः, इसके लगभग में ये आपका आंसर आएगा। तो इस तरीके से हम इसका आंसर निकाल सकते हैं। ये आपको अगर निकालना समझ में आ गया हो तो आप ज़रूर इसका एक बार प्रैक्टिस कीजिए ताकि आप पर जो है आसानी से बन सके, ठीक है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, ये आपका पूरा एक बार में स्क्रीनशॉट आ जाएगा। तो इसी के साथ हम इस वीडियो को समाप्त करते हैं, फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। अगर आप लोग को अगर कोई शिकायत या सुझाव हो तो आप हमें कमेंट में बता सकते हैं, और इसके अतिरिक्त अगर कोई और सवाल हो या फिर आपको सोल्व करवाना हो तो आप हमें कमेंट बॉक्स में बताएं ताकि मैं उस पर आपको एक जेन्युइन वीडियो दे सकूं। तो फिर मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए हंसते रहिए मुस्कुराते रहिए। Thank you.